क्रिशी छेत्र के अधो संद्रचना विकास के लिए प्रधान मंत्री नरेन मोदी द्वारा एक लाख करोर रुपे का विशेश फंड खोशित किये जाने पर मध्य प्रधेश के क्रिशी मंत्री कमल पतेल ने प्रसनता व्यक्ति करते हुए कहा कि इससे किसानों की आत्म निर्भरता का मार्ग प्रशस्त होगा क्रिशी मंत्री गमल पटेल ने कहा कि देश में क्रिशी से जुड़ी सुविधाय तयार करने के लिए प्रधान मंत्री नरिन मोती ने एक लाग करोड रुपे का विशेश फंड लॉंच किया है किसान अब मजबूर नहीं और मजबूत होंगे अब कानून बनाकर किसान को मंडी के दाइरे में और मंडी टेक्स के दाइरे से मुप्त कर दिया गया अब किसान के पास अनेक विकल्प हैं अब किसान अपने खेत, खलिहान, घर से अपनी फसनों का सौधा कर सकता है किसान के पास फसनों के भंडारन, कोल्ड स्टोरिज की सुविधा गाउ में ही होगी वे फूड प्रोसेसिंग यूनिट लगाकर अपनी उपज से ज्यादा लाब कमा सकेंगे इसके लिए किसानों की दस हजार समितियां बनाई जाएंगी भारत के यसश्वी प्रधान मंती नरेंद मोधी जी ने किसानों को बहुत बड़ी सोगात दी है और क्रसी अवसरचना कोश के तहट एक लाग करोड की वित्ति पोशन सुविधा का सुभरम किया है साथ ही प्रधान मंती किसान सम्मान निधी की छटवी किस्ट के रूप में 17000 करोड रुपया आठ करोड 55 लाख किसानों के खातों में स्थीदे जम्मा किए है उसके लिए मैं किसानों की ओर से मद्ध्रदेश की ओर से मानि प्रभाण मंत्री मानि जी का बहुत बहुत अभार्व थाफ करता हूं धन्यवाद कि उन्होंने बल्राम जैंती के उसर पर ये सोगाते भारत के किसानों को वुर्मध्यप्रदेश की किसानों को दी है सही माहिने में सत्ता परिवर्तन से व्यवस्ता परिवर्तन करके दिखाया है हमारे प्रधानमंति नरेद मोधी जी ने नहीं तो एक समय था जब स्वारगी राजु गांदी जी प्रधानमंति थे वो कहते थे कि मैं दिल्ली से एक रुपया भेजता हूं गाउं में जाते जाते 15 पैसे रहाते हैं और 85 पैसे सत्ता के दलाल खा जाते हैं उस समय पंच से लेकर प्रधानमंति तक कांग्रिस के सत्ता थी और उसलिए दलाल भी उनी के थे लेकिन मोदी जी ने कहा ने खाऊंगा ने खाने दूंगा और वो उन्होंने सरीटात करके दिखाया है जवस्ता परिवर्तन करके और आज उन्होंने जो एक बटन दबाई है आकिसानों के खातों में जम्म होंगा है इसी से अब देश आत्म लेपर होगा सू सासन इमानदार सासन सत्ता परिवर्तन से जवस्ता परिवर्तन करके करके दिखाने का माद्दा हमारे प्रधान मंती नरेंग मोदी जी में है उसके लिए भी मैं बदाई देता हूं उन्होंने आत्म निर्वर भारत का आवभान किया है 21 विसादी भारत की होगी वो तभी होगी जब किसान मजबुत होगा और इसलिए आत्म निर्वर क्रसिप से आत्म निर्वर किसान और आत्म निर्वर किसान से आत्म निर्वर मद्द प्रदेश आत्म निर्वर भारत होगा निश्चित रूप से हम सम मिलकर महानी प्रधान मंत्री जी के नियतरत में और मद्द प्रदेश के मुक्य मंत्री शिवराज जी के नियतरत में हम खेती को आत्मने पर बनाएंगे, हम किसान को आत्मने पर बनाएंगे और मद्द प्रदेश और देश को आत्मेरे बराने में अपना योग्दान देगे संगीत 300 लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्टीती से कूट मीती तक दखन नीउज आपके हत्म आप देख रहे हैं दखन नीउज